samsung phone me awaz nahi aa raha hai, कैसे ठीक करें? हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि अगर आपके पास भी samsung का फ़ोन है और आपके samsung phone के अंदर कोई भी यहां पर आवाज़ नहीं आ रहा है आपके samsung phone से, आप यहां पर कितना भी बात कर रहे हैं या फिर यूट्यूब ओपन करके चला रहे हैं तो आपका जो आवाज़ है मोबाइल का वो बंद हो गया है, वापस नहीं आ पा रहा है। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर आप सभी को मैं इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। samsung mobile में आवाज़ नहीं आ रहा है, इसको ठीक करना काफ़ी आसान है। ध्यान से वीडियो को देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा कैसे आप इसे ठीक कीजिएगा। तो दो तीन टिप्स मैं दूंगा आपको, इस चीज़ से आप यूज करके जो है आप यहाँ पर अपना जो भी यहाँ पर आपके मोबाइल का आवाज़ है वो आप वापस ला सकते हैं। तो सबसे पहला तरीका ये है, आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट कैसे कीजिएगा तो ध्यान से देखिए, साइड में पावर वाला बटन मिलेगा तो आपको इसे थोड़ा देर प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद रीस्टार्ट का बटन आता है, देख सकते हैं, इस पर क्लिक करके आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। अगर आपके फ़ोन में रीस्टार्ट का बटन नहीं दिया है तो आपके फ़ोन में हो सके अगर आपका दूसरा कोई मॉडल है तो उसमें रीबूट का बटन भी हो सकता है। तो रीबूट और रीस्टार्ट दोनों सेम ही होता है, तो इस चीज़ को याद रखना है और आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट करने के बाद भी आपका ये दिक्कत सही नहीं हो पा रहा है तो दूसरा तरीका ये भी है, आपको यहाँ पर क्या करना है, अपने YouTube में कोई सा भी एक वीडियो को जो है प्ले कर लेना है, ठीक है। मान लीजिए YouTube में आपको वीडियो प्ले कर रहे हैं और YouTube में वीडियो प्ले करने के बाद जो है आपको यहाँ पर उस वीडियो को रोक देना है। यहाँ पे हमने YouTube यहाँ पर ओपन कर दिए, ठीक है। अब यहाँ पर जो है हम यहाँ पर YouTube को चालू कर देते हैं, इसको चालू ही रखना है और इसी चालू के अंदर जो है आपको यहाँ पर 3.5 पॉइंट mm जैक जो होता है ना, यानी आपके मोबाइल में हेडफोन लगाने वाला जैक होता है, कुछ इस प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसको जो है आपको यहाँ पे अपने मोबाइल के जैक में लगाना है, यानी 3.5 mm जैक में, ठीक है। लगाने के बाद फिर से आप ये जो है स्टॉप हो जाएगा, तो इसको आपको ऑन करना है और चलते वीडियो में आपको पिन को निकाल देना है, तो आपका जो दिक्कत होगा वो सही हो जाएगा। और इस चीज़ को आप इस्तेमाल करके जो है आप यहाँ पर अपने samsung phone का आवाज़ वापस ला सकते हैं। और लास्ट तरीका ये भी है, अगर इतना चीज़ से आपका काम नहीं बन रहा है, सेटिंग में आइए। सेटिंग में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको जो है अबाउट फ़ोन में आना है। अबाउट फ़ोन में आने के बाद यहाँ पे रीसेट का बटन दिखेगा, यहाँ पे क्लिक करके आपको अपने फ़ोन को फैक्ट्री डाटा रीसेट कर देना है। इससे आपका जो भी दिक्कत होगा वो सही हो जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से आप अपने samsung phone का आवाज़ वापस ला सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।